नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो जैसा कि आप सभी को पता है, अभी आपकी जो क्लासेस चल रही है वो Rajasthan high court group D exam 2020 के लिए अभी क्लास वो कंटिन्यू चल रही है। तो आज जो आपकी क्लास है वो हिंदी व्याकरण क्लास है और इसमें हम Rajasthan high court group D exam 2020 का जो आपका एग्जाम पैटर्न है और आपका जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग 40 क्वेश्चन है वो करेंगे। और ये 40 क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आपको ध्यान से लगाना है और देखना है कि आपके कितने नंबर आते हैं। मैं दो दिन से रिप्लाई नहीं कर रहा हूँ, कुछ काम में गया बिजी था। मैंने आप सभी कमेंट पढ़े थे, नंबर सभी के अच्छे आ रहे हैं। आपको बस इसी तरह की क्या आपको इसी लेवल की ही आपको तैयारी करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस मॉडल पेपर को। शुरू करने से पहले एक बार फिर से सभी को गुड मॉर्निंग, राम राम। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अब आपको बताना है कि निम्न में से अल्प प्राण वर्ण कौन सा है, बताइए। अल्प प्राण वर्ण पूछा आपसे कौन सा है, चार ऑप्शन आपको दिए हुए, सही जवाब बताइए क्या आएगा इसमें। पाँच पाँच सेकंड का आपको टाइम दिया जाएगा। अगर बात करें इसमें अल्प प्राण की तो इसमें आएगा क और ग, क और ग आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि किस शब्द में विसर्ग संधि नहीं है, बताइए किस शब्द में विसर्ग संधि नहीं है। चारों ऑप्शन में से बताना आपको क्या आएगा इसमें, क्या आएगा, किस शब्द में विसर्ग संधि नहीं है। चारों ऑप्शन में से अगर बात करें सही जवाब की तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर डी अनुस्वार, ऑप्शन नंबर डी अनुस्वार आएगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि दो अथवा दो से अधिक शब्दों से मिलाकर बने हुए नए सार्थक शब्द को क्या कहते हैं, बताइए। दो अथवा दो से अधिक नए शब्दों से मिलकर बने हुए नए सार्थक शब्द को क्या कहते हैं, चार ऑप्शन में से बताइए सही जवाब क्या आएगा इसमें, क्या आ जाएगा इसमें, समास कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी। आज का जो आपका पेपर है वो बिल्कुल इंटरेस्टेड है, बहुत इंटरेस्टेड होगा, क्योंकि आज की क्वेश्चन आपको उल्ट पुलट क्वेश्चन मिलेंगे, सभी क्वेश्चन आपको नए प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। इनमें से अनिश्चितवाचक सर्वनाम कौन सा है, बताइए कौन सा इनमें से अनिश्चितवाचक सर्वनाम, चारों ऑप्शन में से बताना आपको क्या आएगा इसमें, क्या आएगा, तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर बी आएगा कोई। अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है तो आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि यश यश विसर्ग प्लस में दा का संधि युक्त पद होगा, यानी आपको विच्छेद दिया हुआ है, संधि करके बताना है कौन सा आएगा नया शब्द। यश विसर्ग प्लस में दा का संधि युक्त शब्द बताना आपको कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से।
तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर सी यशोदा। क्या आएगा इसमें? यशोदा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। निम्न में से सकर्मक क्रिया बताना आपको कौन सा आएगा? निम्न में से सकर्मक क्रिया बताइए कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से कौन सा आएगा? तो सकर्मक क्रिया आएगा वो आएगा बनाना, ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। सौ सियाने का एक मत कहावत का अर्थ है बताइए। सौ सियाने एक मत कहावत का अर्थ है, ये आपको बताना है कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से कौन सा आएगा? तो बुद्धिमान के विचार एक से होते हैं, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि समास का शाब्दिक अर्थ होता है बताइए। समास का शाब्दिक अर्थ बताना आपको क्या आएगा चार ऑप्शन में से। समास का शाब्दिक अर्थ बताना आपको क्या आएगा चार ऑप्शन में से। तो इसमें आएगा आपका संक्षेप, ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका ए बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि उल्लास का सही संधि विच्छेद क्या होगा। उल्लास का सही संधि विच्छेद करके बताना आपको चार ऑप्शन में से बताइए क्या आएगा, क्या आएगा चार ऑप्शन में से। तो उत हलंत प्लस में लाज, ऑप्शन नंबर आपका आ जाएगा इसमें डी बिल्कुल सही जवाब। क्या आएगा इसमें? उत प्लस में लाश आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। वह पुस्तक पढ़ो वाक्य में विशेषण बताना आपको कौन सा आएगा। वह पुस्तक पढ़ो वाक्य में विशेषण बताना आपको चारों ऑप्शन में से कौन सा आएगा। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए क्या आएगा इसमें, क्या आएगा? तो इसमें आएगा सर्वनामिक विशेषण आ, आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है बताइए। निश्चयवाचक सर्वनाम बताइए कौन सा आएगा चारों ऑप्शन में से, कौन सा आएगा निश्चयवाचक? तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आ जाएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। निम्न में से कौन सा पद अव्ययीभाव समास है बताइए। निम्न में से कौन सा पद अव्ययीभाव समास है? चारों ऑप्शन में से बताइए कौन सा आएगा। जल्दी जल्दी आपको क्वेश्चन करने हैं। तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा प्रतिदिन। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि उसने कालू की पिटाई कर दी, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है बताइए। उसने कालू की पिटाई कर दी, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है बताइए। क्या आएगा चारों ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा आपका संयुक्त, ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका ए। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि तन पर नहीं लत्ता पान खाई अलबत्ता कहावत का अर्थ है बताइए। तन पर नहीं लत्ता पान खाई अलबत्ता कहावत का अर्थ बताना आपको। चार ऑप्शन में से क्या आएगा, क्या आना चाहिए चार ऑप्शन में से?
तो इसमें आएगा आपका जो सही जवाब वो आएगा झूठा दिखावा करना। ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि शारीरिक आरोग्य के लिए प्रातः एवं संध्याकालीन भ्रमण अत्यंत लाभप्रद माना गया है। तो इसमें आपको जो ब्लैक वर्ड दे रखा है बोल्ड अक्षरों में आरोग्य, इसका शुद्ध रूप बताना है कौन सा आएगा बताइए, कौन सा आएगा इसका शुद्ध रूप चार ऑप्शन में से। तो आरोग्य का जो शुद्ध रूप आएगा वो आएगा आरोग्य, ऑप्शन नंबर डी वाला आएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। अगर आपने ऑप्शन नंबर डी किया तो आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। कलूष का विलोम शब्द बताना आपको, कलूष का विलोम शब्द बताइए चार ऑप्शन में से कौन सा आएगा, कौन सा आएगा कलूष का? कलूष का आएगा निष्कलुष। ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका बी, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन करना आपको। वाक्य दिया आपका, आजकल भारत के कारखानों से एक से बढ़कर एक श्रेष्ठ वस्तुएँ निकलकर बनकर निकल रही है। तो इसमें आपको अशुद्ध भाग बताना है कौन सा है। कई शब्दों में क्या आपको सेंटेंस में ऐसे स्लैश दिया होता है, इसमें आपको सीधा दिया हुआ है। बताइए इसमें अशुद्ध भाग कौन सा है, तो क्या आ जाएगा इसमें? तो इसमें आएगा आपका जो सही जवाब वो आएगा एक से बढ़कर एक श्रेष्ठतम वस्तुएं। ऑप्शन नंबर बी में आपका क्या है, बिल्कुल सही जवाब है अशुद्ध भाग है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। हमें पहले प्राथमिकताएं तय कर लेनी चाहिए। प्रत्युत अपार धनराशि का व्यय निरर्थक प्रमाणित होगा। तो इसमें बताइए आपको क्या आएगा, क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा आपका सही जवाब वो आएगा प्रत्युत अपार धनराशि का व्यय। ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका बी, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। वाक्य में अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। यह निसंदेह पूर्वक कहा जा सकता है कि आत्मकथा लिखनी जीवनी लिखनी से भी कठिन काम है। तो बताइए इसमें क्या आएगा, अशुद्ध भाग का चयन करना आपको। फिर से ये तीन क्वेश्चन आपके अशुद्ध भाग के थे। तो इसमें आ जाएगा आपका यह निसंदेह पूर्वक कहा जा सकता है, ऑप्शन नंबर ए। अगर आपने किया है तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द क्या है बताइए। व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द बताना आपको क्या आएगा चार ऑप्शन में से। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए क्या आएगा इसमें। प्रेम क्या है, भाववाचक संज्ञा है। ऑप्शन नंबर डी अगर आपने किया है आ, तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। दिए हुए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द बताना आपको। दिए हुए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द बताइए। चार ऑप्शन में से क्या आएगा, क्या आ जाएगा इसमें? सुधाकर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। लाल पीला होना मुहावरे का अर्थ बताना आपको। लाल पीला होना मुहावरे का अर्थ बताइए, चार ऑप्शन में से क्या आएगा।
क्या आएगा इसमें? तो इसमें आएगा आपका क्रोध करना, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना आपको कौन सा आएगा। दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना आपको कौन सा आएगा, बताइए क्या आएगा चार ऑप्शन में से। तो इसमें आएगा आपका सच्चिदानंद, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आंखों के सामने घटित घटना पर विश्वास तो करना ही पड़ेगा, रेखांकित वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन कीजिए। यानी जो आपको बोल्ड अक्षरों में दिख रहा है आंखों के सामने, इसके लिए आपको एक शब्द का जो वाक्यांश के लिए एक शब्द होता है वो बताना है कौन सा आएगा। तो आंखों के सामने होता है वो होता है प्रत्यक्ष। क्या होता है? प्रत्यक्ष, ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। निम्न में से नासिक्य व्यंजन कौन सा है बताइए। निम्न में से नासिक्य व्यंजन बताना आपको कौन सा है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए, सही जवाब बताना आपको कौन सा आएगा इसमें, कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से। तो नासिक्य व्यंजन होगा वो आएगा इण। क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। जातिवाचक संज्ञा बताइए कौन सा आएगा। जातिवाचक संज्ञा बताना आपको कौन सा आएगा, क्या आएगा इसमें जातिवाचक संज्ञा में? तो इसमें आएगा आपका लड़का, ऑप्शन नंबर ए आएगा बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। ऋणात्मक का विलोम शब्द बताना आपको कौन सा आएगा। ऋणात्मक का विलोम शब्द बताइए चारों ऑप्शन में से कौन सा आएगा इसमें। ऋणात्मक का विलोम शब्द बताना आपको कौन सा आएगा। तो ऋणात्मक का आ जाएगा धनात्मक, ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। अब बताना आपको आँख की किरकिरी होना मुहावरे का अर्थ बताइए। आँख की किरकिरी होना मुहावरे का अर्थ बताना आपको, बताइए क्या आएगा चारों ऑप्शन में से। तो इसमें आएगा अप्रिय लगना, ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। पर विशेषण का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है बताइए। पर विशेषण का प्रयोग बताना आपको किस वाक्य में हुआ है। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए, सही जवाब बताना आपको क्या आएगा इसमें, क्या आएगा इसमें। तो इसमें आ जाएगा वह बहुत अच्छा लड़का है, ऑप्शन नंबर अगर आपने सी चुना है तो आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। ईश्वर का कोई आकार नहीं होता, वाक्यांश के लिए एक शब्द का आपको क्या चयन करना है। कोई आकार नहीं होता ये आपको दिया हुआ है, इसका आपको बताना है वाक्यांश के लिए एक शब्द जिसका कोई आकार ना होता वह क्या होता है, वो होता है निराकार, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। फूल का पर्यायवाची नहीं है बताइए। फूल का पर्यायवाची कौन सा नहीं है चार ऑप्शन में से। तो इसमें आएगा आपका तनुजा, ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। गुरु गुड़ चेला चीनी कहावत का अर्थ है। गुरु गुड़ चेला चीनी कहावत का अर्थ होता है ना आपको क्या आएगा चार ऑप्शन में से।
गुरु गुड़ चेला चीनी कहावत का अर्थ क्या होता है चार ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा आपका गुरु से चेले का आगे बढ़ना, ऑप्शन नंबर बी अगर आपने किया तो आपका बिल्कुल सही जवाब। गुरु से चेले का आगे बढ़ना अगर आपने किया है ऑप्शन नंबर बी तो आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना आपको बताइए। दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए, चार ऑप्शन में से क्या आएगा? क्या आएगा बताइए, क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर बी सुषुप्ति। ऑप्शन नंबर बी वाला बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आकाश का पर्यायवाची शब्द बताइए कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से? आकाश का पर्यायवाची शब्द कौन सा आएगा? तो इसमें आएगा व्योम, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। मृदुल का विलोम शब्द बताना आपको बताइए। मृदुल का विलोम शब्द बताइए, चार ऑप्शन में से कौन सा आएगा? कौन सा आएगा इसमें? मृदुल का आएगा रुक्ष। क्या आएगा इसमें? रुक्ष, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से है। स्थान के आधार पर आपको बताना है कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से होते हैं। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए क्या आएगा इसमें? क्या आएगा इसमें? जी जी जवाब जल्दी जल्दी। तो इसमें आएगा आपका ड और ढ, ऑप्शन नंबर आ जाएगा इसमें डी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। वह प्रार्थना पत्र लिखकर चला गया, इस वाक्य में पूर्वकालिक क्रिया है, बताइए कौन सी है? वह प्रार्थना पत्र लिखकर चला गया, इसमें आपको बताना है कि पूर्वकालिक क्रिया कौन सी है चार ऑप्शन में से कौन सी आएगी इसमें? लिखकर, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि भारतीय भारतीय की बुरी दशा देखकर गांधी जी का मन द्रवित हो गया। रेखांकित रेखांकित वाक्यांश के लिए आपको एक शब्द का चयन करना है। बुरी दशा के नीचे अंडरलाइन है यहाँ पे, बताइए क्या आएगा? तो इसमें आएगा आपका दुर्दशा। क्या होता है? दुर्दशा, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि आसमान पर चढ़ना मुहावरे का अर्थ है, बताइए। आसमान पर चढ़ना मुहावरे का अर्थ बताना आपको कौन सा आएगा चारों ऑप्शन में से। आसमान पर चढ़ना मुहावरे का अर्थ बताना आपको कौन सा आएगा इसमें? तो इसमें आएगा अत्यधिक प्रशंसा करना, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर।
राम अभी आया है वाक्य में क्रिया किस काल की बताइए। राम अभी आया है वाक्य में क्रिया किस काल की है? चारों ऑप्शन में से आपको ये बताना है। राम अभी आया है वाक्य में क्रिया किस काल की है? चारों ऑप्शन में से आपको ये बताना है कौन सा आएगा, कौन सा आएगा इसमें? आसन भूतकाल, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब है। तो ये तो थे आपके हिंदी व्याकरण के चालीस क्वेश्चन जो आज के इस मॉडल पेपर में हमने किए हैं। अब आपको बताना है कि आज के इस हिंदी व्याकरण के मॉडल पेपर में आपके कितने नंबर आए हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में आपको इधर एक बेल आइकन दिख रहा है उसको आपको प्रेस कर लेना है ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाला जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या है वो क्लास ज्वाइन कर सको। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।